दोस्तों windows 10 अगर आपके पास है, windows 10 इस्तेमाल कर रहे हो, ऐसे में windows 10 में आपके साथ अगर प्रॉब्लम हो रहा है, जब भी आप मोबाइल का hotspot ऑन करके लैपटॉप में कनेक्ट करते हो, यानी आप अपनी windows 10 का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इंस्टॉल करके रखे हो आप अपनी लैपटॉप में, उसमें जैसे वाईफाई कनेक्ट करते हो कनेक्ट नहीं होते, एरर का प्रॉब्लम आते, कुछ वगैरह वगैरह दिक्कत आते हैं, ऐसे में आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हो, आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी कुछ जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक आपको देखना है, थोड़ा भी स्किप करेंगे तो समझ में नहीं आएंगे, बाद में बोलेंगे भाई मेरा काम हुआ नहीं, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है। दोस्तों आपको पता ही होगा, जब भी आप वाईफाई ऑन करते हो windows 10 में और अपना जो भी hotspot है मोबाइल का उसको ऑन करते हो, तो ऐसे में कनेक्ट नहीं हो पाते कभी कभार, तो काफ़ी सारे प्रॉब्लम आते हैं। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो अभी चलिए गाइस, अभी आपको लेके चलता हूँ मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे, उधर ही जाके मैं आपको ये सब प्रोसेस बताने वाला हूँ।
दोस्तों जैसे कि देख सकते हो फिलहाल मैं अभी अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुका हूँ और मेरे लैपटॉप में ऑपरेटिंग सिस्टम फिलहाल अभी लगा हुआ है windows 10, जैसे कि स्क्रीन पे देख सकते हो। ओके, और फिलहाल जैसे कि आपको मैं बताने वाला हूँ, क्या बताने वाला हूँ, आपकी windows 10 में ऑपरेटिंग सिस्टम में वाईफाई का जो नेटवर्क है वो कनेक्ट नहीं होते। यानी अगर आप फ़ोन से hotspot ऑन करते हो और आप अपने लैपटॉप में कनेक्ट करते हो और ऐसे में आपका जो वाईफाई है वो कनेक्ट नहीं हो पाते लैपटॉप में, काफ़ी सारे प्रॉब्लम आते हैं। तो क्यों आते हैं सब प्रॉब्लम, कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो, चलिए वही अभी मैं आपको बताऊंगा। सिंपली आपको इसमें क्लिक कर देना है। ओके, क्लिक होने के बाद इस तरह का गाइस आपके सामने आ जाएंगे वाईफाई का जो भी डैशबोर्ड होंगे। ओके, अगर वाईफाई आपको यहाँ पर बंद देखने के लिए मिलते हैं तो आपको इसको ऑन करना है। जैसे कि फ़िलहाल ये ऑन है और अगर बंद रहेगा तो देख सकते हो बंद है, ऑफ है फिलहाल अभी। ओके, और अगर इसको ऑन नहीं करेंगे तो आप वाईफाई कनेक्ट नहीं कर सकते हो। सबसे पहले तो आपको वाईफाई को ऑन कर लेना है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ वाईफाई अभी ऑन है। ओके, और दूसरी बात ये है आपको एरोप्लेन मोड को भी एक बार चेक कर लेना है। अगर एरोप्लेन मोड दोस्तों बंद होगा, ठीक है, तो दोस्तों आप कनेक्ट कर सकते हो वाईफाई। और अगर गाइस ये ऑन रहेगा तब तो दोस्तों आप वाईफाई कनेक्ट नहीं कर सकते हो। जैसे दोस्तों देख सकते हो मैं फ़िलहाल अभी वाईफाई मोड बंद कर दिया और एरोप्लेन मोड पे लगा दिया, ठीक है। तो ऐसे में आप इंटरनेट कनेक्ट नहीं कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर जो नेटवर्क का सिंबल होता है वो चला गया। ओके, तो इसको भी आपको बंद रखना है। ओके, उसके बाद जब आप वाईफाई कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको आपका जो भी hotspot का नेम है यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। दिखने के बाद आपको अगर कनेक्ट करते हो तो कनेक्ट नहीं होते, तो इसके लिए आप कैसे फिक्स कर सकते हो इस प्रॉब्लम को, उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको माउस से लेफ्ट क्लिक करना है और ओपन नेटवर्क इंटरनेट सेटिंग में भी जा सकते हो। नहीं तो अगर आपकी कोई ड्राइवर में प्रॉब्लम होते है तो ऐसे में आप इस प्रॉब्लम में क्लिक करके इस प्रॉब्लम का फिक्स कर सकते हो। जैसे कि आपका जो भी प्रॉब्लम होंगे और डिटेक्ट करेगा और प्रॉब्लम आप यहाँ से फिक्स कर सकते हो। फिलहाल देख सकते हो ये फिलहाल अभी डिटेक्ट कर रहे हैं मेरे नेटवर्क में क्या प्रॉब्लम है वो चेक करना चाहते हैं। तो चलिए डिटेक्ट करने देते क्या प्रॉब्लम आता है आखिर यहाँ पर देखते। वैसे मेरे लैपटॉप में wifi driver में कोई प्रॉब्लम नहीं है कि कि मैं wifi नेटवर्क कनेक्ट करके यूज़ कर रहा हूँ, मेरे में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो ऑल नेटवर्क सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ। ओके, और अगर आप में कोई दिक्कत आता है तो ऑल पे क्लिक करके आपको नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। ऑल पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है, आपका जो भी प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ यहाँ पर अपडेट हो रहा है, जो भी प्रॉब्लम है वो फिक्स हो रहा है, प्रॉब्लम डिटेक्टिंग हो रहा है और जो भी प्रॉब्लम रहेगा वो ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। तो देखते हैं यहाँ पर और क्या प्रॉब्लम हमें देखने के लिए मिलते हैं। आपका दोस्तों अगर ड्राइवर का प्रॉब्लम रहेगा तो आप इस तरह से फिक्स कर सकते हो प्रॉब्लम डिटेक्ट करके, ठीक है। जैसे कि स्क्रीन पर आप देख सकते हो रिसॉल्विंग हो रहा है प्रॉब्लम, मेरा जो भी प्रॉब्लम है वो रिसॉल्व हो जाएगा। Wireless network adapter okay verify हो रहा है अभी, वेरीफाई होने के बाद फिर से वेरीफाई हो रहा है ये चीज़। तो इस तरह से आपका जो भी ड्राइवर का प्रॉब्लम है ना वो डिटेक्ट करने के बाद प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हो। लेकिन दोस्तों एक बात कहना चाहता हूँ आपको मैं, ऐसा नहीं दोस्तों यार मतलब सिर्फ प्रॉब्लम को रिसॉल्व करने से ही आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर कोई ड्राइवर मिसिंग रहेंगे तो ऐसे में आपको ड्राइवर डाउनलोड भी करना हो सकता है, ठीक है। तो मैं स्किप कर देता हूँ, मेरे इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो मैं स्किप कर दे रहा हूँ इस प्रॉब्लम को। तो चलिए प्रॉब्लम स्किप हो गया है, ओके। चलिए क्लोज कर देते हैं, ओके, क्योंकि मेरे में तो इंटरनेट कनेक्ट हो रहा है, ठीक है, अभी आप में नहीं हो रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, माउस से फिर से राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पर ओपन नेटवर्क में चले जाना है आपको। चले जाने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग दिखेगा, ठीक है, जैसे कि देख सकते हो यहाँ से भी आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों और एक बात कहना चाहता हूँ, यहाँ पर आपको एडाप्टर का ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है, जैसे कि देख सकते हो, ओके। यहाँ पर आप वाईफाई से अगर कनेक्ट करना चाहते हो, यानी मोबाइल का hotspot अगर लैपटॉप में कनेक्ट करना चाहते हो, तो ऐसे में आपकी लैपटॉप में लैन ड्राइवर इंस्टॉल होना ज़रूरी है। जैसे कि मेरा लैन ड्राइवर जो है फिलहाल अभी इंस्टॉल है वायरलेस नेटवर्क, ओके। तो दोस्तों आपको भी नेटवर्क को इस्तेमाल करने के लिए आपकी लैपटॉप में wifi driver इंस्टॉल होना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ। काफ़ी लोग बोलते हैं दोस्तों मतलब जैसे कि नेटवर्क नॉट वर्किंग, एरर का प्रॉब्लम आ रहा है, नॉट शोइंग का प्रॉब्लम आ रहा है, वाईफाई वगैरह वगैरह जो प्रॉब्लम होते हैं ना गाइस, ये सारे के सारे ड्राइवर का प्रॉब्लम होती है। तो ये जो ड्राइवर का प्रॉब्लम है इसको फिक्स करने के लिए आपको ड्राइवर डाउनलोड करना पड़ेगा, तब जाके आपका प्रॉब्लम फिक्स होगा। तो अभी आप ड्राइवर कैसे डाउनलोड करेंगे, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ वो भी आप किस तरह से अपडेट करेंगे यहाँ पर ड्राइवर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको शू में जाने से तो आपको यहाँ पर नेटवर्क दी जाएगा, आपको पता ही होगा ना।
तो इसके लिए चलिए इसको क्लोज कर देते हैं। दोस्तों आप कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कीजिएगा और सिंपली आपको ब्राउज़र में टाइप करना है Suman Technology डॉट इन। चलिए टाइप कर लेते हैं ब्राउज़र में Suman Technology डॉट इन। देख सकते हो Suman Technology डॉट इन में टाइप कर लिया। चलिए चार्ज करते हैं। चार्ज करने के बाद सबसे ऊपर आपको एक वेबसाइट नजर आएगा। सिंपली आपको इस वेबसाइट को क्लिक करके ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इस वेबसाइट को क्लिक करके ओपन करेंगे तो वेबसाइट का जो लुक होंगे गाइस कुछ इस तरह का होंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। ओके, उसके बाद आपको स्क्रॉल करके धीरे धीरे करके नीचे आ जाना है, ठीक है। जैसे दोस्तों आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट करना है। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट करेंगे यहाँ पर आपको एक आर्टिकल मिलेंगे, जैसे कि देख सकते हो all in one graphics driver इस तरह से लिखा हुआ है ना। उसके बाद दोस्तों आर्टिकल में क्लिक करने के बाद आर्टिकल ओपन हो जाएगा। आर्टिकल ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको हिंदी में जानकारी मिलेंगे, आप चाहे तो रीड कर सकते हो, ग्राफिक्स ड्राइवर के बारे में जानकारी है। ओके, उसके बाद आपको इस लिंक में क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस लिंक में क्लिक करेंगे तो आपको एक नया पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। जैसे कि देख सकते हो driver pack will install driver for free and solve driver problem on any device, ठीक है। आपको सिंपली क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। एक छोटा सा दस बारह एम बी का एक फाइल डाउनलोड होगा, उसके अंदर दोस्तों आपको hotspot driver दिख जाएगा, ठीक है, यानी wifi driver दिख जाएगा। उसके बाद वहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों अभी मैं इंस्टॉल नहीं कर सकता क्योंकि मेरे ड्राइवर ऑलरेडी इंस्टॉल है मेरे लैपटॉप में, इसलिए मैं इंस्टॉल करके मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन आपको इस इंस्टॉल में बटन में क्लिक करके इस फाइल को डाउनलोड करना है और छोटा सा एक फाइल डाउनलोड होगा, उसको ओपन करना है। उसके अंदर आपको wifi driver देखने के लिए मिल जाएगा। और एक बात कहना चाहता हूँ, आप जब wifi driver को डाउनलोड करेंगे तब आपकी लैपटॉप कंप्यूटर में वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए। वाईफाई नहीं मतलब कोई भी नेट कनेक्ट होना चाहिए, नहीं तो इंस्टॉल नहीं हो पाएगा, डाउनलोड नहीं हो पाएगा। आपको इस बात का ध्यान रखना है। अभी आप बताएंगे मेरे लैपटॉप में तो नेट ही कनेक्ट नहीं होता तो कैसे डाउनलोड करूँगा। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ, अगर आपकी लैपटॉप कंप्यूटर में वाईफाई कनेक्ट नहीं हो रहा है तो ऐसे में आपका जो भी फ़ोन है उसमें यूएसबी केबल लगा के आप अपनी पीसी के साथ कनेक्ट करके इंटरनेट शेयर कर सकते हो। उस तरह से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। नहीं तो आप कोई डोंगल वगैरह लगा के भी डाउनलोड कर सकते हो wifi driver को आप अपनी पीसी कंप्यूटर में। ओके, तो क्या क्या ड्राइवर मिलेंगे चलिए दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो देख सकते हो यहाँ पर कितने लोग यूज़ कर रहे हैं, मतलब ड्राइवर पे एक सोल्यूशन, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर नंबर इंक्रीज हो रहे हैं, तो इतने लोग यूज़ कर रहे हैं ड्राइवर पैक सोल्यूशन को। तो आप समझ सकते हो कितने लोग यूज़ करते हैं ड्राइवर पैक सोल्यूशन को। तो यहाँ पर देखिए ब्लूटूथ ड्राइवर मिलेंगे आपको, कार्ड रीडर का ड्राइवर मिलेंगे, इनपुट डिवाइस का मिलेंगे, मॉडेम का मिलेंगे, स्मार्टफोन का मिलेंगे, साउंड कार्ड का मिलेंगे, वीडियो कार्ड का मिलेंगे, वाईफाई डिवाइस का ड्राइवर मिलेंगे, आधार डिवाइस का भी मिल जाएंगे, वेबकैम का भी मिलेंगे, टीवी का मिलेंगे, प्रिंटर का मिलेंगे, मॉनिटर का मिलेंगे, कंट्रोलर का मिलेंगे, चिप्स का मिलेंगे, नेटवर्क कार्ड का मिलेंगे। ओके, तो काफ़ी सारे ड्राइवर गाइस आपको मिल जाएंगे जो गाइस बिल्कुल ड्राइवर पैक सोल्यूशन में फ्री में प्रोवाइड किया जाता है। तो आप चाहे विंडोज़ सेवन में इंस्टॉल करें, चाहे एट, चाहे एट पॉइंट वन, चाहे एक्स पी, चाहे विंडोज़ इलेवन, चाहे दोस्तों आप विंडोज़ टेन में क्यों ना करें, किसी भी विंडोज़ में सपोर्ट कर जाएगा कोई भी ड्राइवर ड्राइवर पैक सोल्यूशन की मदद से। चाहे तो आप यहाँ पर भी क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हो।
तो दोस्तों देखा आप लोग ड्राइवर का प्रॉब्लम किस तरह से फिक्स कर सकते हो, नॉट वर्किंग का प्रॉब्लम और साथ में नॉट शोइंग का प्रॉब्लम, वाईफाई का, ये सब प्रॉब्लम नहीं रहेगा, फिक्स हो जाएगा। जो भी आपके लैपटॉप कंप्यूटर में ड्राइवर का मिसिंग रहेंगे सारे ड्राइवर ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा एक क्लिक करते ही। ओके, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होगा इंस्टॉल, आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे कि इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना पड़ेगा, इंस्टॉल नाम में क्लिक करके दस बारह एम बी का फाइल होंगे, इसको डाउनलोड करके ओपन करेंगे, इंटरनेट कनेक्ट करके आप अपने पीसी कंप्यूटर में। उसके बाद ओपन करने के साथ साथ ही ये सॉफ्टवेयर डिटेक्ट कर लेगा आपके कंप्यूटर लैपटॉप में क्या क्या ड्राइवर मिसिंग है। उसके बाद जैसे ही सारे ड्राइवर डिटेक्ट कर लेते हैं उसके बाद इंस्टॉल में क्लिक करना है, एक एक करके ऑटोमेटिकली सारे ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएगा आपकी कंप्यूटर लैपटॉप में। तो दोस्तों इस तरह से आप ड्राइवर पैक सोल्यूशन की मदद से आप अपनी कंप्यूटर लैपटॉप में काफ़ी आसानी से wifi driver को windows 10 में इंस्टॉल कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होंगे।
दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो देख के, उम्मीद करता हूँ वीडियो में जो जानकारी प्रोवाइड किया आपको पसंद आए होंगे। वीडियो अगर पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। मैं इसी तरह का कंटेंट, जानकारी, हेल्पफुल वीडियोस आप लोगों के लिए रोजाना लाते रहता हूँ। ऐसे में सब्सक्राइब करेंगे, आने वाले समय में टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो काफ़ी कुछ आपको देखने के लिए मिलते रहेंगे। तो गाइस अभी के लिए गुड बाय।